कितनी अच्छी बनी हुई है और ये देखिए बहुत ही क्रंची भी है। और ये देखिए इसका टेक्सचर मैं आपको दिखा रही हूँ पूरा। आधा किलो से ज़्यादा हम लोगों ने 10 रुपए में नमकीन बना के घर में तैयार कर ली। Can you believe it guys? बहुत अच्छी बनी हुई है। आप भी अपने घर में इसको बिल्कुल ट्राई करिए और फिर मुझे बताइए कि जैसे हम मार्केट से लाते हैं बिल्कुल वैसे लग रही है ना। तो चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Hello friends, welcome to Munmun ki Rasoi. आज हम Munmun की रसोई में बनाने जा रहे हैं कॉर्नफ्लेक्स की नमकीन। जैसे Haldiram की आती है, खुले में भी आती है। आज हम बिल्कुल उसी स्टाइल में नमकीन बनाएंगे। ये गाइस, ये मार्केट में कॉर्नफ्लेक्स इस तरह के पैकेट्स आते हैं और इसको आप मार्केट से ले लीजिए। तो आइए चलिए बना लेते हैं कॉर्नफ्लेक्स की namkeen. टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और आइए मैं आपको आगे की सामग्री भी दिखा देती हूँ, इसमें कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो कॉर्नफ्लेक्स नमकीन बनाने के लिए कॉर्नफ्लेक्स लेंगे। बड़े वाले बाउल में मैंने एक बाउल मखाना लिया है, ये एक बाउल मूंगफली, एक बाउल यहाँ पे नारियल लिया है। ये देखिए नारियल ऐसे लंबा लंबा और पतला पतला कट कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने 25 बड़े कड़ी पत्ते ले रखे हैं। तो आइए सबसे पहले हम मखाना डाल देंगे। फ्लेम को यहाँ पे एकदम लो रखिएगा क्योंकि हमें जो मखाने फ्राई करने हैं वो एकदम मीडियम आंच में करने हैं और इसको एकदम क्रंची फ्राई करने हैं। तो चलिए, जब तक मखाने हमारे फ्राई हो रहे हैं तब तक मैं आपको दिखा देती हूँ। एक बाउल ले लेंगे और इस बाउल में हम मसाला ऐड करेंगे क्योंकि हमें इसमें फ्लेवर ऐड करना है। तो इसको फ्लेवर देने के लिए मैंने आपसे जब मटरी की रेसिपी शेयर करी थी तो मैंने आपको उसमें बताया था कि पहले हम मसाला निकाल लेंगे। सेम प्रोसेसिंग इसमें भी करनी है। यहाँ पे 1 टेबल स्पून सॉल्ट ले लेंगे, ये वाइट सॉल्ट है। आधा टेबल स्पून ब्लैक सॉल्ट है, 1 टेबल स्पून आमचूर पाउडर, 1 टेबल स्पून चाट मसाला, 1 टेबल स्पून भुनी हुई धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, रेड देगी मिर्च है यहाँ पे, ये मैं ले रही हूँ 1 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून सौंफ पाउडर है, इसको मैंने हल्का क्रश करके पीसा है। ये पुदीना है 1 tablespoon, 2 tablespoon sugar. आपको तो पता है ये हल्का खट्टा और मीठा रहता है। 2 पिंच इतना काले मिर्च पाउडर, इसको मिक्स कर देते हैं।
ये देखिए मखाने भी हमारे एकदम लो फ्लेम पे हमने इसको फ्राई किया है और ये देखिए बहुत अच्छे से अब ये फ्राई हो चुके हैं। आप इसके खनक से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने अच्छे से फ्राई हुए हैं। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे, बिल्कुल मीडियम ही रखिएगा क्योंकि हम जो मूंगफली डालेंगे वो मीडियम आंच पे ही फ्राई करेंगे। और इस तरह से फ्राई करने पे मूंगफली हमारी बहुत अच्छी फ्राई होती है। एकदम लो मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए मखाना, ये देखिए, देख रहे हैं आप, बस ऐसे ही हमें फ्राई करना है। इसमें हम थोड़ा सा मसाला ऐड कर देंगे।
जैसे जैसे हम
फ्राई करते जाएंगे वैसे वैसे हम सब इसमें मिलाते जाएंगे। और ये देखिए ये अच्छे से अब मिक्स हो गया है। ये देखिए मूंगफली भी अच्छे से रोस्ट हो रही है। गैस मूंगफली फ्राई करते वक्त ध्यान दीजिएगा कि बहुत तेज़ आंच में मूंगफली को मत फ्राई करिएगा, क्योंकि ये देखिए मूंगफली अच्छे से फ्राई हो गई है। गैस कैसे पता चलेगा हमें कि मूंगफली हमारी बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है? जब हम फ्राई करेंगे, फ्राई करते करते ये चटकने लगेगी और मैं आपको दिखा रही हूँ मूंगफली ये अपने आप ही ऐसे फट जाएगी, तो आपको एकदम आराम से पता चल जाएगा कि मूंगफली हमारी अब फ्राई हो चुकी है। आइए इसको भी अब इसी में निकाल लेते हैं। ये देखिए मूंगफली हमने सारी निकाल ली है। इसमें हम फिर से एक चम्मच मसाला ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे। गाइस ये काम आपको तुरंत तुरंत गरम गरम ही करना है। जब आप ये काम गरम गरम करेंगे तो मूंगफली में ये अच्छे से मिक्स होता जाएगा और देखिए जो भी आप इसमें सामान डालेंगे वो अच्छे से इसमें कोट होता चला जाएगा। यहाँ नारियल डाल देंगे, ये भी एकदम लो फ्लेम पे ही रहेगा। गाइस ध्यान हमें ये रखना है कि हमें इसकी कुकिंग जो है 70% ही करनी है। हमने इसको पूरा अच्छे से कुक कर दिया तो ये बाद में जल जाएगा। जब हम तेल से बाहर निकालते हैं तो ये 30% और कुक होता है ये, इसलिए ध्यान रखिएगा हमें इसको सिर्फ 70% ही कुक करना है। गाइस नारियल का कुक होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ नारियल ख़राब भी होने लगता है, इसलिए इसको कुक करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर लिया है, यानी कि high to low medium flame जो होता है, बस उसी स्टेज पे हम इसको फ्राई कर रहे हैं। और ये देखिए ये कैसे अब पिंक होने लगा है, बस इसी स्टेज पे हम इसको निकाल देंगे, नहीं तो ये जल जाएंगे। ये बहुत अच्छे से अब कुक हो गया है, ये देखिए, ये देखिए। अभी हम एक चम्मच मसाला अपना ऐड करेंगे मिक्स कर देंगे। गाइस, ये नमकीन जब हम मार्केट में लेने जाते हैं तो 70 रुपये 80 रुपये एक पैकेट मिलती है हमें, और घर में आप देखिए हम कितने सस्ते में इसको बना लेते हैं। ये सब चीज़ें हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल होती हैं। ऑल टाइम हमारे पास गैस फ्रिज में नारियल पड़े ही रहते हैं, मूंगफली हमारे पास होती ही है, मखाना भी होता ही है, और हमें कुछ भी नहीं लाना होता है सिर्फ एक कॉर्नफ्लेक्स के अलावा। कढ़ाई में तेल मैंने और बढ़ा दिया है और फ्लेम को भी तेज़ कर दिया है। ये हाई फ्लेम पे ही अब हम कॉर्नफ्लेक्स को फ्राई करेंगे। ये मक्का पोहा के नाम से आता है मार्केट में है, इस पर लिखा भी रहता है रेडी टू फ्राई। तो इस तरह से आप ले लीजिएगा। देखिए ये इतने बड़े बड़े से रहते हैं, देख सकते हैं आप। ये देखिए ये इस तरह से आता है और जब हम इसको डालेंगे तो ये फूल के बड़े और भी बड़े हो जाते हैं। फ्लेम तेज है और आप देख सकते हैं कढ़ाई से भाप निकल रही है। तो यहाँ पे मैं एक मुट्ठी पोहा डालूंगी और ये देखिए, देखा आपने कैसे ये फूल गया। इसी तरह यही प्रोसेसिंग दोबारा दोहराऊंगी। ये तेज आंच पे ही हमें ये प्रोसेसिंग करना है, धीमी आंच पे नहीं करना है। अगर आप धीमी आंच पे करेंगे तो ये इस तरह से फूलेंगे नहीं, इसलिए आप फ्लेम को इस वक्त एकदम तेज ही रखिएगा।
यहाँ पे मैं सौंफ को फ्राई करके डाल रही हूँ और कड़ी पत्ता, पुदीना, इसको भी मैंने फ्राई कर लिया है और इसको क्रश करके इसमें डाल।
और यहाँ पे मैंने एक बाउल बूंदी ली है, वो भी डाल देंगे इसमें। और ये जो कॉर्नफ्लेक्स जो थोड़े बड़े बड़े से हैं, इसको हम थोड़ा तोड़ लेंगे। ये जो हम मार्केट से लाते हैं वो ये साइज़ होती है। आप इसमें नमक टेस्ट कर लीजिएगा, कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। इसमें जो फ्लेवर आपको बढ़ाना हो वो बढ़ा लीजिए और जो कम करना हो वो आप कम कर दीजिएगा। एकदम अच्छे से ये मिल गई है। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि नारियल बाद में और कुक हो जाता है, तो ये देखिए, और ये बहुत अच्छे से अब मिक्स हो गया है। तो देखा आपने घर में कॉर्नफ्लेक्स की नमकीन बनाना कितना आसान है और नमकीन हमारी बनके रेडी है। आइए अब इसको एक बाउल में सर्व कर लेते हैं।
तो देखा आपने नमकीन कितनी अच्छी बनी हुई है और थोड़े से कॉर्नफ्लेक्स से इतनी ढेर सारी नमकीन हमने घर पे बनाई है। ये गाइस, आप भी अपने घर में इसको ज़रूर ट्राई करिए, फिर मुझे बताइएगा कि आपकी नमकीन कैसी बनी, बिल्कुल मार्केट जैसी बनी है या नहीं बनी है, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल पर जाके लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching me.